Hello students, solution with concept में आपका वेलकम है। इस वीडियो में हम लोग Shortcut Method के थ्रू टू डिजिट नंबर का क्यूब निकालने के लिए सीखते हैं। क्वेश्चन है मेरा 25 का क्यूब निकालना है और 84 का क्यूब निकालना है, ठीक है। तो Shortcut Method होता क्या है, देखिए यहाँ पर टू डिजिट नंबर है तो हम Shortcut Method में कैसे बनाते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक फार्मूला ध्यान में रखना होगा। जैसे हमने टू डिजिट लिया, मीन्स एक डिजिट है ए और सेकंड डिजिट है B, that means two digit number में ये हो गया टेंस डिजिट और ये क्या हो गया यूनिट डिजिट, ठीक है। इसको A B, A plus B का होल क्यूब करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम ये जो 25 है इसमें हम टेंस वाला डिजिट है ना टू, तो इसको हम ए समझेंगे और इसको क्या बी समझेंगे, ठीक है। बस इस फार्मूला को सबसे पहले ध्यान देना है और इस फार्मूला को पहले लिख लेता हूँ। तो क्या होता है, ए प्लस बी का whole cube equal to A cube plus three A square B plus three A B square और प्लस क्या होता है बी क्यूब। देखिए ये फार्मूला है, बस ये फार्मूला में आप देख रहे हैं कितने टर्म है, एक दो तीन चार, चार टर्म है। तो Shortcut Method में करना क्या रहता है, सबसे पहले जो क्वेश्चन है तो उसका गिवन क्या दिया हुआ, किसका क्यूब निकालना है, 25 का। तो यहाँ पे हमने ए कितना मान लेंगे, ए मान लेंगे टू, ए मान लेंगे टू, मीन्स टेंस डिजिट वाला को ए मानेंगे और यूनिट डिजिट वाला को क्या मानेंगे, B, B equal to five हो गया, ओके। अब इसके अब इसके लिए आपको क्या करना होगा, ए और बी सपोज करने के बाद आपको चार कॉलम बनाना है। यहाँ कितने टर्म आया था, वन टू थ्री फोर आया था ना, तो आपको चार कॉलम बनाना है, वन टू थ्री और एक और फोर बनाइए, ठीक है। वन टू थ्री फोर बना दिया। अब इसमें आपको क्या करना है, इसमें आपका फर्स्ट नंबर कॉलम में कौन टर्म है, ए क्यू, आपको ए क्यू रखना है, ठीक है। सेकेंड में क्या रखना है, three A square B, okay. Third में ए बी ए स्क्वायर और फोर्थ में बी क्यू। इस तरह का आप कॉलम बनाने के बाद इस तरह रख देंगे और आपको कुछ नहीं करना है। अब आपको यहाँ पर हर एक कॉलम में जो वैल्यू है, यहाँ से ए क्यू का वैल्यू निकालिए, यहाँ से ये जब वैल्यू पुट करें ए और बी का वैल्यू पुट करके इसको वैल्यू, इसका वैल्यू निकालिए पहले, तो कितना हो जाएगा, ठीक है।
देखिए यहाँ पे या यहाँ पर कोई भी किधर से भी निकाल सकते हैं आप। ए क्यू कितना हो जाए, ए क्यू मीन्स हो गया टू का क्यू, that is a two का क्यू कितना होता है, टू का क्यू होता है two into two into two means कितना एट, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे eight. Okay, three A square B कैसे लिखा लगो, थ्री ए मतलब three into A square, A square मतलब two into two into B कितना है फाइव। जब आप इसको इंटू करेंगे तो कितना हो जाएगा फाइव टू जा टेन और सिक्सटी, ये सिक्सटी हो गया। चलिए फिर लिखिए थ्री इंटू ए, ए का वैल्यू कितना था टू इंटू बी का वैल्यू कितना था फाइव इंटू फाइव। जब इंटू करेंगे तो थ्री टू फाइव जा टेन और फाइव जा फिफ्टीन, तो कितना हो गया वन फिफ्टी। ओके, बी क्यू में कितना करेंगे, बी क्यू आपका कितना है देखो five into five into five कितना आ गया वन ट्वेंटी फाइव। ओके, अब यहाँ से मल्टीप्लाई करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा सा केयर करना है। अब यहाँ से हम जो क्यूब में जो नंबर आएगा उसको हम लोग लेट अथी मार्किंग करना, मार्किंग करेंगे। तो देखिए यहाँ जो सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करेंगे फोर्थ कॉलम से, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे कितना है वन ट्वेंटी फाइव है, थ्री डिजिट का नंबर है। तो इसमें से क्या करना है, ओनली वंस डिजिट लेना है। तो यहाँ से पाँच को लेंगे, क्या लेंगे, कितना भी नंबर आएगा तो यहाँ से वंस डिजिट, एक ही डिजिट लेने, पाँच को लेंगे और ट्वेल्व बच गया। तो ट्वेल्व जो बचा इसको कहाँ पे आके ऐड कर देंगे, इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। तो इसमें ट्वेल्व ऐड कर दो तो ये कितना हो गया टू सिक्स वन हो गया। अब इसमें से भी क्या, क्या, क्या किसको लेना है, ओनली यूनिट डिजिट को लेना है, कौन सा टू। फिर ये ट्वेंटी सिक्सटीन है, सिक्सटीन फिर किसमें, इसमें आके इस टर्म में आपको ऐड कर दीजिए। तो सिक्सटीन ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा सेवेंटी सिक्स। इसमें भी आपको क्या करना है, यूनिट डिजिट को लेना है। अब ये सेवन बचा, सेवन किसमें करेंगे ऐड, इसमें करेंगे तो सेवन करें तो फिफ्टीन आ गया। तो लास्ट में मीन्स फर्स्ट कॉलम में जितना भी सम करके आएगा टोटल का टोटल नंबर को लेना है। और इधर आपको जो भी आएगा कितना भी बड़ा नंबर आएगा खाली वंस इधर से आपका क्या है, इसमें भी वंस डिजिट लेना है, इसमें भी वंस लेना है, इसमें भी वंस लेना है। लेकिन इसमें जितना भी नंबर अगर थ्री डिजिट का भी नंबर अगर आता तो तीनों नंबर लेते हैं। ओके, अब कुछ नहीं करना। अब लिखेंगे कैसे, ट्वेंटी फाइव का क्यू है तो ट्वेंटी फाइव का क्यू करिएगा। तो देखिए इधर से स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट कॉलम में जो सम आया है इसको, तो फिफ्टीन और सिक्स और टू और फाइव, दैट मीन्स ट्वेंटी फाइव का क्यू ये हो गया आंसर। आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। आइए नहीं समझे हैं तो सेकंड एग्जांपल में आपको समझ में आ जाएगा। सेकंड क्या निकालना है, एटी फोर का क्यू, एटी फोर का क्यू, ठीक है। चलिए उसी तरह आपको क्या करना है, सेकंड नंबर में तो एटी फोर है, तो एटी फोर है तो यहाँ ए इजकल टू में टेंस, टेंस डिजिट कितना हो गया एट और बी इजकल टू कितना हो गया फोर। ओके, चलिए इसमें भी आपको चार कॉलम बनाना है।
वन टू थ्री फोर, ठीक है, चार कॉलम हमने बना लिया। पहला में क्या रखते हैं ए क्यूब, दूसरा में क्या three A square B, three A B A square और इसमें बी क्यूब। ओके, रख लिया। चलिए अब इसमें क्या करना है, वैल्यू निकाल लीजिए आप, क्या होगा। देखिए ए के जगह पे एट है तो एट का क्यूब करिएगा तो कितना होगा, एट का क्यूब का मतलब eight into eight into eight, that is कितना होगा, एट एट जा कितना होता है sixty four, sixty four eight जा दो फिफ्टी वन, तो फाइव हंड्रेड ट्वेल्व हो गया। ओके, इसमें करिएगा तो three into A square means eight into eight into कितना हो गया फोर, ठीक है, इसको इंटू कीजिए सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर में ट्वेल्व से इंटू कीजिएगा तो कितना आ जाएगा एट चार छः आठ छः सात, तो लिख लीजिए पहले थ्री वो लिख लिया हूँ, तो इसको करेंगे इंटू तो कितना हो जाएगा seven six eight, seven six eight हो गया। ओके, एट एट जा फोर, सिक्सटी फोर और ट्वेल्व में करेंगे तो आपका ये हो गया। इसमें अब करना है थ्री इंटू ए, ए का वैल्यू एट देना है और कितना फोर इंटू फोर लिखना है, ठीक है। तो इसमें आपका कितना हो जाएगा, इसमें आप करेंगे तो थर्टी टू में ट्वेल्व से गुना करना है, तो थर्टी टू में आप ट्वेल्व से इंटू कर दीजिए, कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर और thirty two, four eight three, तो आपका हो जाएगा थ्री एट फोर। ओके, अब ये बी क्यू है, बी क्यू मीन्स कितना है four into four into four, that is कितना आ गया सिक्सटी फोर, कितना आ गया सिक्सटी फोर। चलिए अब क्या करते हैं, यहाँ पर सबसे फोर्थ कॉलम में आपको क्या लेना है, यूनिट डिजिट को यहाँ फोर को ले लेना है, तो सिक्स कहाँ आएगा, सिक्स इसमें आपको ऐड कर देना है। तो सेकेंड कॉलम में सिक्स को जो ऐड करेंगे तो सिक्स ऐड करने पे कितना हो गया zero nine three, three hundred nineteen. तो इसमें आपका कल यूनिट डिजिट क्या है जीरो जीरो लेना है। फिर थर्टी नाइन को कहाँ जो ऐड करना है, इसमें ऐड करना है, तो थर्टी नाइन को इसमें ऐड कर दो तो सेवन और जीरो और एट हो गया। ओके, तो इसमें भी आपका यूनिट डिजिट कौन सा लेना है, सेवन को लेना है, ठीक है। अब यहाँ एटी बचा, एटी इसमें आगे क्या हो गया, पूरा का पूरा ऐड हो जाएगा एटी, तो एटी ऐड कर दीजिए तो कितना हो जाएगा टू, सब में इसमें ऐड लिख सकते हैं, ऐड हो गया आपका, तो कितना हो गया टू हो गया, नाइन हो गया, फाइव हो गया, ठीक है। तो मैंने बोला था कि फर्स्ट कॉलम में जितना भी नंबर सम आएगा सबको लेना है, तो ये तीनों डिजिट को इसमें ले लेंगे। हेंस आपका एटी फोर का जो क्यूब होगा वो क्या होगा फाइव नाइन टू सेवन, यहाँ सेवन लेंगे, यहाँ से जीरो लेंगे, देखिए five nine two, five nine two ले लिया, यहाँ सेवन ले लिया, यहाँ जीरो ले लिया और यहाँ क्या लेंगे फोर ले लेंगे।
तो ये आपका आंसर हो गया। तो आई होप आप टू डिजिट नंबर का क्यूब Shortcut Method से निकालने के लिए सीख गए, ठीक है। तो इसी तरह हमारे चैनल पे और भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मिलेंगे, सॉल्यूशन मिलेंगे। तो हमारे चैनल पे नए आए हैं तो आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.